हेलो वीवन विद मॉर्लीं तो आज है साटड़े का दिन और अभी टाइम हो है सुबह के साड़े पांच होजी और अभी मैंने आटव अगयरा बना के रखा है और सुबह सुबह मुस्तुब काफी जादा अच्छा होता है चारो तरफ थंड़क थंड़क लग रही है तो और मैंने आलू को भी चिलका निकाल करेक लिए अब उसको गाउंगी तड़का और थोड़े से दहीं वाले आलू भी बनाऊंगी तो अभी पहले पानी को लीती हूं है उसके बाद खारा बना दी हूं और आपको भी दिखाती ह आपकी क्या क्या बनाया था और आसे वाले सब्येकल डहीं कॉम्हा कैंवाडक यहां पर मैंने आलू इंग क्यांप अमे बनाने के लिए तेह देया है इसपे मैंने वह बनाये जो मुझा लेकर जाने हैं तो इसको बनाती हूं और आटा भी मेरा थोड़ा बुखुत रेडी होने वाला है बबरू के लिए तो अभी इसको थोड़ी रखते हैं उसके बाद बनाएंगे बबरू तब तक मैं आलू को बना रहती हूं परी काली के लिंदे इसे खते के लिंदे सब काली के ज़रत लिंदे सिक लिदी के कोपी बनाती है बचल कोशण हो मैं खॉघड़़ा रहा है ह। गुड मोर्निंग जी क्या बनारी हो ना स्टे में बबरू मेरे फेवरेट बबरू ये ये देखनों नहीं वाले अलू ये क्या रखा है ये अलू शुक है अलू पुरा मोटा करने का राता है आप वोनी न मोंते है खोड़ा बना आपको मोंता किये जाए फिलाते है अब जी दें वाले आलू खालो विद बबरू बबरू पसाई देखो ये है बबरा अब भद्रम हम लेने लगे है फ्रूट आ रखने के लिए फ्रूट भी रखना पड़ता है तो यहां पर इस बेंड ले रहे मेरे के लिए तो अभी चल रही हूं में नीचे आ रखने के लिए बुला रहे हैं सभी दो चलती हूं अब तो यहां सबता है दो लोता है जलीचीज तो अब मतलब हनारे यहां । ओज अज माद को मतलब लेती intox का रहy हैं हर्दवार के लिए तो वो सभी अबिस तयारी का रहे हैं inviting तो सभी मतलब तयार हो रहे हैं कपड़े बगयर लगा कि खानवार खाने वाले हैं इसके बाद वो निकल जाएंगे पठान कोट से जाएंगे ट्रेन में तो डीटेलिंग में आपको घर जाके बताती हूं यहां पर नहीं बता सकती कोड़ी बढ़ी जादा गर्मी और घर जाक यह सब कुछ देखकर काफी सादा बूरा लग रहा है हूंचे लेकिन ऐसा ही कोड़ा है सभी की साथ तो अभी बस हम भी खाना खाने चार गया है तो बैग्राउंड भी तो सिज़े ही रहे हैं देतारा है तो बीचलते हैं वापिस घर मेरा एलमेंट तो वीडियो को कम्प्लीट कर लेते हैं तो जैसे कि मैंने वको बताया था कि मैं उसके बाद थोड़ी देल में ही पापिस आ गई थी घर और घर आने के बाद नहाने नहुने के बाद शाम की रूटीन जो थी उसको मैंने अपने कवरत किया और अभी रात को बैठी हूं वीडियो कम्प्लीट करेंगे स्वरित भी सो गया और बच्चे भी सो गए हैं और मैंने आपको बताया था कि वह हरिद्वार के लिए कैसे जारे में आपको बताती हूं वह हरिद्वार गए हैं यहां से ब्लब चंबा से लेकर पठान कोड तक उन्हें अपने गाड़ी में उसके आगे वह ट्रेन के लिए उन्हें ने बूक करवा के रखी हुई है चाचु के फ्रेंड है इसे अप्धान कोड से थे टिक्ट वगएरा उनके लीए बुक करवा के रहरी है तो वहां से वहाँ से अगे को अपना सफर कंपेड करेंगे और कल सुंवा उहाँ पहुंच जानएगे और कल वहाँ पर मठान कोड पहुंच जान्गे это शामपी टेन हीम करने के बाद सायम के ऊधने के लिए बैठेंगे और कल राख शौंत शायद ऐसी हेत आह बजी 20 पी उ पर साथ बजी की है और सुभण पर इन पर शामपी पीर चोड़ने के लिए गए हुए ही घर वाले तो ये मोमेंट भी काफी जादा इमोशन था और आपने में देखा भी हो गए कि लिप में जहां में चाची केचन में हूँ वहां पर मैं मेरी आंखों आपको थोड़ी सी डिफरेंट दिखेगी क्योंकि उस टाइम में रोकर आई थ जिसकी वज़े से थोड़ी पेस भी अलग ही हो जाता है जैसे रोए हुए होते हैं हम तो पता चल जाता है कि रोए हुए हैं तो मतलब काभी ज़्यादा बुरा लग रहा था कि वो सारे दिन याद आते हैं लेकिन अब कुछ फाइद नहीं है उन सब बातों हो याद करके सि मतलब 13-14 दिन हो गए हैं और जैसे लग रहा है कि यह होता है कि विश्वास करने वाली बात नहीं होती है लेकिन ऐसा है कि यही सच्चाई है यह सभी को माननी पड़ेगी और अम्मा की एज भी काफी थी ऐसा नहीं था कि बड़ी चोटी एज में ही काफी अच्छी एज पा पेने जा रहा था और साथ में उनकी हैल्थ भी काफी जादा मुझा जादा कम जोर हो गए थे वह बहुत जादा बीक हो गए थे और खाने पेने में दिकत की वज़े से वह अंदर ही अंदर से जिसे होता है कि शरीर गलना शुरू हो जाता है वही था लास्ट मुमेंट तक बहुत ही जादा कम जोर हो गए थे इतनी जादा वीक थे कि उनसे उठा बैठा भी नहीं जा रहा था लास्ट मॉमेंट में तो वैसे तो सभी को पता था लेकिन ऐसा है कि कौन चाहता है कि हमारा अपना हमी छोड़के जाए बर उनकी हालत ठीक होने वाली नहीं थी क्यूंक आपने लास्ट पिछले वीडियो में देखा है कि जब वीडियो बनाती थी तो ऐसा था कि डोक्टरों ने भी पहले से ही घर वालों को अवेर करके रखा था इस चीज के लिए लेकिन ऐसा है कि जब ये चीज हुई तो सभी एकदम हैरान होगे क्योंकि डोक्टरों ने तो अगरता है लास्ट मुंट में वह उनका मूव और बिपन्द हो जाएका तो वह सबी टाइम था वह तो बह करते करते हैं पर चले गए तो इस बात के काफी श्ञाता बुरा है लेकिन चलो क्या करें इस बात के बार में पता झाओ कि हो रही है लेकिन चलो जो भी हुआ ठीक किया गाइस अब आपकी साथ मिलते हैं नेक्स टोब में तबते के लिए बाइ और गुद नाइच